विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं सामाजिक विज्ञान का 2022-23 का दसवीं क्लास का Half Yearly paper. तो चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या प्रश्न रहे थे। एक विद्यार्थी ने भेजा है। पहला प्रश्न पूछा गया है, यंग इटली क्या था? तो आंसर हो जाएगा ये एक गुप्त संस्था थी। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन है? तो महात्मा गांधी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मैं सारे MCQ आपको करवा रहा हूँ, अगर आप MCQ देख रहे हैं तो अच्छी बात है। एसएसटी की सीरीज चालू हो चुकी है और एसएसटी के मैंने 12 वीडियोस अपलोड कर दिए हैं जिसमें से आपके प्रश्न बन रहे हैं। हर ज़िले में जो प्रश्न आ रहे हैं वहीं से आ रहे हैं, तो आप उसको ज़रूर देख लेना, आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एसएसटी की रोजीना सुबह शाम एक वीडियो आती है, पूरा का पूरा अध्याय लिख करके देखना आप कभी भी, उसको ज़रूर चेक कर लेना। और सारे वीडियोज़ जब ज़्यादा हो जाएंगे तो आपको पढ़ने में परेशानी होगी, तो इससे पहले कि ज़्यादा वीडियोज़ हो जाएं आप रेगुलर जो वीडियोज़ आ रहे हैं उनको देखते जाएं। वो ऐसे वीडियो नहीं है जो आप सोच रहे हैं, ये वीडियोज़ हैं आपके वार्षिक परीक्षा और प्री बोर्ड जो होंगे उनके लिए भी। तो अगला क्वेश्चन जो है यहाँ पर पूछा गया है, उत्पत्ति के आधार पर हम संसाधनों का वर्गीकृत कर सकते हैं, तो जैविक और अजैविक जो है उत्पत्ति के आधार पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसे 1973 में शुरू किया गया था? तो वो था प्रोजेक्ट टाइगर। ये भी सारे क्वेश्चंस मैंने कराए हुए हैं, ठीक है, सब जो क्वेश्चंस मैंने कराए हुए हैं उसमें सब कुछ आया हुआ है। बेल्जियम की राजधानी है तो ब्रुसेल्स है, आपको सभी को पता है। भारतीय संवाद का तीसरा स्तर क्या है? तो यहाँ पर पंचायती राज जो है तीसरा स्तर आता है, क्योंकि अन्य शास-, शासन प्रण-, संस्थाएं जो है इसमें काम करती हैं। और निम्न में से कौन सी आर्थिक क्रिया प्राथमिक क्रिया के अंतर्गत नहीं है? तो यहाँ पे आर्थिक क्रिया जो प्राथमिक क्रिया जो होती है वो मत्स्य, कृषि, खनन, ये सारी पृथ्वी से जुड़ी हैं, प्रकृति से जुड़ी हैं, इसलिए प्रथम में आती हैं। और बैंकिंग जो है आपका तृतीयक में आता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये प्राथमिक क्रिया से नहीं जुड़ा हुआ है। इसके बाद में पशुपालन गतिविधि किस क्षेत्र का है? तो अभी देख रहे हो मत्स्य, कृषि, खनन और पशुपालन सब जो है आपका किसमें आता है? प्राथमिक में आता है। तो यहाँ पे प्राथमिक क्षेत्र हो जाएगा इसका राइट आंसर। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, तो यहाँ पर वस्तु विनिमय प्रणाली क्या है? तो जब किसी एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु का लेना या देना होता है तो उसे वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं, ठीक है। और इसको और भी डिटेल में बता सकते थे, लेकिन ये एक नंबर का क्वेश्चन है, इसलिए इसको डिटेल में बताने की जरूरत नहीं है। निजी क्षेत्र से क्या समझते हैं आप आसानी से डिफाइन कर सकते हैं। एच डी I से आप क्या समझते हैं? तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, मानव विकास सूचकांक जो बोलते हैं। श्रीलंका की जातीय संरचना क्या है? तो आप जानते ही हो उसकी बनावट कैसी है, सिंगली है, बाकी सब हैं, उनको लिख दोगे आप। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ था तो 28 जुलाई 1914 इसकी डेट है। और प्रसिद्ध कलाकार जो है फ्रेडरिक सरायू का संबंध किस देश से था? तो फ्रांस, बिल्कुल सही है। इसके बाद में प्राथमिक उपचार का उद्देश्य क्या है? घायल या पीड़ित व्यक्ति की जान बचाना जो है प्राथमिक उपचार किया जाता है, ताकि ना ये बस सिंपल सा है आपको। इसके बाद में धर्मनिरपेक्ष शब्द से क्या समझते हैं? तो धर्म से अलग होना या कोई धर्म आधार नहीं होना जो है आपका, धर्म से अलग मतलब किसी धर्म को नहीं, मतलब ऐसा नहीं कहना कि ये धर्म अच्छा है वो धर्म, सभी धर्मों को एक जैसा मानना या फिर कोई धर्म आधार नहीं होना या किसी धर्म को नहीं मानना जो है धर्मनिरपेक्षता कहलाता है।
बाद है, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन क्यों शुरू किया, किन्हीं तीन कारणों को लिखिए। सारे प्रश्न में बता चुका हूँ पहले भी कि ये प्रश्न पढ़ लो, लेकिन आप लोगों ने पढ़े नहीं होंगे, सोचा होगा कि किसी दूसरे जिले का है तो उस पेपर को देखने का कोई फ़ायदा नहीं है, तो आप इस वहम में मत रहना। हर ज़िले में से क्वेश्चन बनेगा आपके वार्षिक परीक्षा में, तो अगर आप हर ज़िले का पेपर नहीं पढ़ रहे हैं तो आप जो है गलती कर रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखें। ग्यारहवा क्वेश्चन है, नेपोलियन सिविल कोड की व्याख्या कीजिए। बारहवां क्वेश्चन जो आया है, वर्षा जल संग्रहण की किन्हीं तीन प्राचीन विधियों को लिखिए। अगला जो क्वेश्चन है, मानव विधियों ने किस प्रकार से पेड़ गतिविधियों ने किस प्रकार से पेड़ पौधों तथा जंतु जीव जंतुओं की गतिविधि को प्रभावित किया है, इसकी व्याख्या आपको करनी है। एक तरह से आपका जनरल क्वेश्चन आ गया। उन तीन राज्यों के नाम बताइए जहां काली मिट्टी पाई जाती है, इस मिट्टी में कौन सी मुख्य फसल उगाई जाती है। सारा MCQ बेस्ड यहाँ पे लिया गया है, तो यहाँ पर मैंने MCQ में करा रखा है कि काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है, साथ ही साथ ये भी बताई गई है कि काली मिट्टी की फसल कौन सी है। इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसमें हमने पंद्रह नंबर जो दिया गया है ये है, प्रति व्यक्ति आय कम होने पर भी केरल का मानव विकास क्रमांक जो है हरियाणा से बेहतर है, इसलिए प्रति व्यक्ति आय एक उपयोगी मापदंड बिल्कुल नहीं हो सकता और राज्यों की तुलना के लिए इसका उपयोग नहीं करना चाहिए। क्या आप इस बात से सहमत हैं? अगर हैं तो आपको लिखने हैं तीन बिंदु, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, प्रच्छन्न अदृश्य बेरोजगारी से क्या तात्पर्य है, आप अच्छी तरह से जानते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, लोकतंत्र के मुख्य सिद्धांत क्या हैं, सभी को आपको समानता देनी पड़ती है इसमें। और भारत की विधायिका में महिलाओं की भागीदारी की स्थिति क्या है, ये आपको बताना है। उत्तराखंड में मानव जनित किन्हीं तीन आपदाओं के नाम लिखने हैं। उत्तराखंड में आप जानते हैं कितनी आपदाएं आती हैं, नामों की कमी नहीं है। इसके बाद में प्रथम विश्व युद्ध ने भारत में आर्थिक समस्या को कैसे उत्पन्न किया था, किन्हीं तीन बिंदुओं को आपको इसमें लिख देना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, आर्थिक गतिविधि को प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक गतिविधियों में बांटना आपकी समझ से कहाँ तक सही है, इसको व्याख्या करिए, ये थोड़ा सा आपके ऊपर डाला गया है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें, इटली के एकीकरण में मैत्सनी की क्या भूमिका थी, विवरण करनी है आपको। नेक्स्ट है, सविनय अवज्ञा आंदोलन को विभिन्न सामाजिक समूहों ने अपना समर्थन क्यों दिया था, वर्णन कीजिए। मृदा मिट्टी संरक्षण की विभिन्न विधियों को जो है आपको लिखना है। इसमें देखो संरक्षण का मतलब हो गया कि उसको कैसे बचा सकते हैं, ठीक है, मृदा को। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के गुण और दोष की आपको तुलना कर देनी है, टेबल बना के गुण एक तरफ लिख देना, दोष एक तरफ। और गरीबों के लिए स्वयं सहायता समूह के पीछे मुख्य विचार क्या है, अपने शब्दों में आप समझा सकते हैं, ये भी आपके ऊपर अपना बेसिक डालने को बोला गया, थोड़ा सा किताबी। उसके बाद में आपदा प्रबंध से आप क्या समझते हैं, आपदा प्रबंध के मुख्य घटक क्या हैं। अच्छा और सिंपल पेपर और बढ़िया था। संगठनात्मक और एकात्मक सरकार में मुख्य अंतर क्या है, उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। यूपी का मैंने एसएसटी का पेपर सॉल्व किया हुआ है, अभी अभी मॉडल पेपर जारी हुआ था 2023 के लिए, उसको जरूर देख लेना, वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि यूपी का जो आपका हिंदी छोड़ करके आपके बाकी सब्जेक्ट्स जो हैं बिल्कुल सिमिलर हैं, तो उनको आपको पढ़ लेना चाहिए। उसके बाद जो है आपका यहाँ पर राजनीतिक मान मानचित्र है, उसमें आपको दर्शाने हैं। चंपारण सत्याग्रह आंदोलन।
और उसके बाद में आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दिसंबर 1920 का अधिवेशन, सेम ऐसा ही क्वेश्चन आता है उसमें भी, जो बोर्ड में बोर्ड पेपर है वो यूपी बोर्ड का जो मॉडल पेपर अभी जारी हुआ है, जो मैंने सॉल्व किया है, सभी विषय के सॉल्व किए हुए हैं, आप उनको देख लेना, आपका भी पेपर बिल्कुल मैच करता है उससे। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इसके बाद में आपका दिए गए भारत की, भारत के इस मानचित्र पर जो भी मानचित्र आपको दिया जाएगा उस पर आपको दर्शाना है। क्या दर्शाना है? तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र, टाटा लोह एवं इस्पात उद्योग और भारत का मुख्य कपास उत्पादक राज्य, और एक है आपका राजाजी नेशनल पार्क, ठीक है। तो ये आपको मैप में दर्शाने हैं। तो इस तरह का ये पेपर था। आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को फ़ायदा होगा और आने वाले टाइम में इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेंगे, ये आप मान के चलिए सौ प्रतिशत। Thank you very much, have a good day.